हेलो फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे ctet के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं उसकी प्रैक्टिस को। तो ये जो question paper है ये ट्वेंटी फोर ट्वेल्व का है, मतलब ट्वेंटी फोर December 2021 का paper रहेगा। और इसमें हम डिस्कस करेंगे evs वाले पार्ट को, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपको ctet के एग्ज़ाम के लिए। और इसकी प्रैक्टिस लगातार करते रहिए क्योंकि ctet के paper में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्रीवियस ईयर। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मतलब 61 नंबर क्वेश्चन है, वह जंतु कौन सा है जो अपने कानों को अलग-अलग दिशाओं में बहुत अधिक घुमा लेता है, जो बाहर की ध्वनि को इकट्ठा करने में उसकी सहायता करता है? तो लंगूर, कुत्ता, स्लॉथ या फिर चौथा ऑप्शन है बाघ। तो बाघ ऐसा कर पाने में सक्षम होता है। करेक्ट ऑप्शन है आपका 4।
यहाँ पर एनसीईआरटी की बुक का जो चैप्टर दिया गया है कान कान में, इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है।
62 नंबर प्रश्न है, उस कार्यकलाप को चुनिए जो अन्य कार्यकलापों से भिन्न है। तो उस कार्यकलाप को चुनना है जो अन्य से भिन्न। चाय बनाना, तैरना, कंघी करना या फिर आटा गूंथना। जो चाय बनेगी वो और तैरना और आटा गूंथना ये एक जैसे होंगे, ये अलग होगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 63 नंबर क्वेश्चन है, कॉलम यहाँ पर दिए गए हैं दो और उनकी विशेषताएं, पक्षी और उनका घोंसला बनाने का तरीका। तो कौन सा यहाँ पर सही है वो बताना है। तो ये है शक्कर खोरा पहला है, फिर कोयल है, फिर कलचिड़ी है और फिर है द, दर्जिन चिड़िया। तो इसमें अपना घोंसला स्वयं नहीं बनाती, जो कौन सा होता है, कोयल होता है। तो देखिए अगर आपको ऐसे क्वेश्चन में सब नहीं पता है फिर भी आप एलिमिनेट करके पता कर सकते हैं। लाइक बी में फर्स्ट हो गया, तो बी का देखिए फर्स्ट कौन सा है, यहाँ पर 4 नंबर ऑप्शन यहाँ पर रहेगा करेक्ट, एक ही से पता चल जाएगा। ये अगर आप कुछ चीज़ें पढ़े हुए हैं तो भी ऐसे क्वेश्चन आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है 64 नंबर प्रश्न, तीन खाद्य पदार्थों का ऐसा समूह जो आ, कौन सा है जिसके प्रत्येक सदस्य में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा रिपीट होता है। तो यहाँ पर पालक, गुड़ और आंवला ये करेक्ट विकल्प आपका रहेगा। इसमें लौह तत्व अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। 65 नंबर प्रश्न है, हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा पांचवी पुस्तक में दिए गए पाठ का शीर्षक है। तो जो हमारी एनसीईआरटी की बुक की बात कर रहा है, पांचवी की पुस्तक है और राष्ट्रपति, तो उसमें जो है पाठ का शीर्षक क्या दिया गया है, बूंद बूंद दरिया या मच्छरों की दावत या फिर उसी से ठंडा उसी से गर्म फिर चला काफिला। तो यहाँ पर उसी से ठंडा और उसी से गर्म, ये करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट 66 नंबर है, एक कार 1512 किलोमीटर 1512 किलोमीटर की दूरी 28 घंटे में तय करती है। कार की औसत चाल बराबर क्या होगी? तो चाल बराबर होता है दूरी बटा में समय। तो इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर 15, अब यहाँ पर देखिए मीटर प्रति सेकंड और किलोमीटर प्रति घंटे में आंसर दिए गए हैं। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो पूरी तरीके से आएगा किलोमीटर प्रति घंटे में, जो कि यहाँ पर तीन विकल्प नहीं दिए गए हैं। तो इसको हम पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करेंगे तब आकर आएगा आपका दो वाला विकल्प। नेक्स्ट बढ़ेंगे सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन पर। यहाँ पर थोड़ा सा ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसकी पीडीएफ है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी डाउट नहीं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं है। तो यहाँ पर हम बढ़ेंगे नेक्स्ट पर। क्वेश्चन है, हमारे देश के एक राज्य में प्रेक्षण करने पर पाया गया कि वह ग्रामीण क्षेत्रों के अधिकांश मकान मजबूत बांस के खंभों पर बने हुए हैं। तो आपको पता होगा बांस के खंभों से इसी लाइन से अगर आपने एनसीईआरटी की बुक का अध्ययन किया है तो आप सीधे ऑप्शन पकड़ लेंगे, ऐसे आगे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। लकड़ी के फर्श ज़मीन पर बताई गई है उनकी विशेषताएं। क्वेश्चन यहाँ से हंड्रेड परसेंट रहेगा एनसीईआरटी की बुक से। नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन 68 नंबर पर। निम्नलिखित में से तीन राज्यों को उस समूह को चुनिए जो जिसके समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर हैं। तो बंगाल की खाड़ी पर किसके समुद्र तट हैं? रिपीटेड क्वेश्चन है, मैप से क्वेश्चन, मैप एनसीईआरटी की बुक में फिफ्थ क्लास में आपको मैप मिलेगा, उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और ओडिशा ऐसे राज्य हैं जो तटीय क्षेत्र हैं। नेक्स्ट बात करेंगे 69 नंबर प्रश्न पर। झारखंड में ग्राम सभा पंचायत लॉटरी द्वारा खेती के लिए भूमि का आवंटन करती है। इस भूमि आवंटन में एक विशेष मात्रक यूनिट जिसे टिन कहते हैं, इसका उपयोग किया जाता है। इस मात्रक का मतलब यूनिट का क्या अर्थ है? तो यह है वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टिन बीज बोता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। 70 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, झूम खेती के अंतर्गत झूम खेती के अंतर्गत किसानों द्वारा अपनाए जाने वाले तरीकों के संबंध में नीचे दिए गए चार कथनों पर विचार करना है। तो झूम खेती काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। और इस घट इस देखिए इसमें सबसे पहली बात स्टेप क्या होते हैं वो आपको याद रखने हैं। इस फसल के कटने के पश्चात ज़मीन को कुछ वर्ष तक आराम कर देते हैं, तो ये फिलहाल यहाँ पर सही है। और खरपतवार बांस आदि को उखाड़ कर खेत में जला देते हैं, ये भी सही है। खरपतवार की राख खाद के रूप में कार्य करती है, यह भी सही। जब ज़मीन खेती के लिए तैयार हो जाती है तो बीज बोने से पहले उसे गहराई तक जोता जाता है। तो इनमें से कौन से कथन यहाँ पर पूछा गया था किसानों द्वारा अपनाए जाने वाले तरीकों के संबंध में? तो यह जो विकल्प है इसमें देखिए ए बी और देखिए ए यहाँ पर सही है, ठीक है, जो ए वाला ऑप्शन मतलब ए जो है फसल कटने के पश्चात छोड़ी जाती है खेती। बांस को यहाँ पर उखाड़ कर जलाने की बात की गई है, तो यह गलत है। तो ये देखिए खरपतवारों चीज़ों को काट के वहाँ पर छोड़ा जाता है तब जलाया जाता है। और खरपर खरपतवार की राख भी खाद के रूप में यूज़ की जाती है, ये वाला तो ए सी मतलब थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पर बनेगा करेक्ट। सेवेंटी वन नंबर प्रश्न है, हमारे देश में आदिवासी हजारों वर्ष पूर्व से ब्रॉन्ज की बनी हुई वस्तुओं या बर्तन, मूर्तियों आदि का प्रयोग कर रहे हैं। आज भी हम अपने घरों में कांसे का उपयोग करते हैं। निम्न में से कांसे के बारे में सर्वश्रेष्ठ कथन को चुनना है। कांसा जिसे हम ब्रॉन्ज कहते हैं उसके बारे में सर्वश्रेष्ठ कथन को चूज करना है यहाँ पर। पहला है आयरन और सिल्वर आदि की भांति कांसा भी एक तत्व है, बिल्कुल नहीं। कांसा एल्यूमिनियम, कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है। कांसा कॉपर और जिंक का मिश्र धातु होता है, या फिर कांसा कॉपर और टिन की। तो करेक्ट ऑप्शन जो है कांसा कॉपर और टिन का मिश्र धातु होता है। एनसीईआरटी की बुक से आपको पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे और केवल आपको तीन पतली पतली किताबें पढ़नी है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन, जो कि एक चार्ट बना के दिया गया है रेल के टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। समय सारणी ये आपको अच्छे से आनी चाहिए क्योंकि इससे एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाता है। सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, कन्नौज शहर इत्र के लिए प्रसिद्ध है। यह शहर भारत के एक राज्य का जिला है जिसका नाम है उत्तर प्रदेश। कन्नौज जो कि विश्व में पूरे इत्र मतलब जिसे आप परफ्यूम कहते हैं उसके लिए फेमस है कन्नौज, जो कि उत्तर प्रदेश का एक शहर है। सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, नीचे दी गई सारणी का जो है दिल्ली में पेट्रोल और डीजल के मूल्यों का अध्ययन करना है। डीजल का मूल्य बात करें अगर हम यहाँ पर 2020 में इक्यासी रुपये और 2021 में नब्बे दशमलव सात दो रुपये पेट्रोल है ये रेट, ठीक है। तो एक वर्ष में डीजल और पेट्रोल के मूल्यों में वृद्धि क्रमशः पूछी गई है, तो वृद्धि कितनी है ये यहाँ पर पूछा गया है। तो इससे देखिए यहाँ पे जो मैथमेटिकल क्वेश्चन को प्रॉब्लम को दिया गया है ईवीएस वाले पार्ट में, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर बात करें तो ईवीएस में कुछ चीज़ें ऐसी, कुछ लेसन ऐसे दिए गए हैं जिसमें मैथमेटिकल चीज़ें दी गई हैं। तो अगर हम परसेंटेज निकालें 81 का 12% होता है 90.7, मतलब उसमें ऐड करेंगे इतना ten point nine point seven two, तब इतना निकलेगा। 12 और 11 यहाँ पर करेक्ट है, काफ़ी नज़दीकी मामला होता है, इसको अच्छे से चेक करना है। 75 नंबर प्रश्न है, भारत में त्योहारों का एक समूह जो पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है। तो कौन सा त्यौहार है जो, देखिए ये पिछली बार ऑनलाइन एग्ज़ाम लगभग एक महीने हुए, जो कि पिछले 10 सालों में उतने सेट नहीं बने जितने एक महीने में। तो पिछले अगर एक इसी वर्ष के आप प्रैक्टिस सेट लगाते रहिए प्रीवियस ईयर, तो इससे बाहर क्वेश्चन बनेंगे ही नहीं बनेंगे। कुछ नए क्वेश्चन मिलेंगे 10%, अदरवाइज 90% आपको क्वेश्चन इन्हीं से मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जन्मदिन, ये पूर्णिमा के दिन मनाए जाते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन अमावस्या से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। आगे के जो पेडागॉजी से संबंधित क्वेश्चन है इनको हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर मिलेंगे। धन्यवाद।